नमस्कार, welcome to my channel soul healer Ankita Agarwal. एक मैम ने हमें अप्रोच किया। उन्होंने हमें बताया कि 14-15 सालों से वो लगातार बीमार चल रही हैं और बीमारियां भी बहुत ही बड़ी-बड़ी बीमारियां हैं। लिवर ख़राब हो गया, इंटेस्टाइन्स ख़राब हो गई, पेट की परेशानियां और और हो गई, कभी अल्सर हो गए, कभी कुछ हो गया। बहुत ही बड़ी-बड़ी बीमारियां उनको एक के बाद एक होती चली आई हैं। ऑटो इम्यून डिजीज़ है उनको, और अगर बीमारी नहीं होती है तो उनके एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ में थी, इतनी ज़्यादा परेशानी थी उनको कि हमसे जो बात भी कर रही थी वो बहुत ही रोते हुए बात कर रही थी। स्टमक की डिजीज़ उन्हें बहुत ज़्यादा हुई हैं। उन्होंने एक पैटर्न और भी बताया कि उन्होंने जिस किसी के साथ भी फ्रेंडशिप की उसने इन्हें धोखा ही दिया। हालांकि ये मैम बहुत ही नैतिकता पर चलने वाली हैं और जिस किसी को भी इन्होंने पैसे दिए उसने पैसे वापस नहीं किए। इन्होंने तो कैसे कैसे करके मुश्किलों से अरेंज करके उसको पैसे दिए उसकी मदद करने के लिए, लेकिन इन्हें वापस ही नहीं किए। ये भी एक धोखा उन्हें मिला। और भी तरह के इन्हें धोखे मिलते गए कि इनकी जो कंडीशन ऐसी हो गई, इनकी हालत ऐसी हो गई कि इन्होंने सोचा कि अपने आप को ख़त्म ही कर देना चाहिए, क्यों ना मैं सुसाइड ही कर लूँ, वही ठीक रहेगा, इतनी तकलीफ़ों वाली ज़िंदगी से शायद मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन इनके साथ एक ये भी बात रही कि जब जब डॉक्टर ने मना ही कर दिया कि अब इन्हें सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, आप घर ले जाओ, तब आखिर में जाकर इनको मदद मिल जाती थी और कुछ ना कुछ ऐसा कोई डॉक्टर मिल जाता था या ऐसा कोई इलाज मिल जाता था जिससे ये ठीक हो जाती थी। हालांकि कोई चमत्कार नहीं होता था कि एकदम से ठीक हो गई, लेकिन ना तो ये मर पा रही थी और ना ही ये जी पा रही थी। ऐसा हो रहा था इनके साथ कि कोई ना तो इन्हें मरने दे रहा था, बाकी के लोग जीने भी नहीं दे रहे थे, लोग कहें या परिस्थितियां कहें। तो ये इतना ज़्यादा परेशान हो गई कि इन्होंने कहा कि मैम आप हमारा plr कर दीजिए, मैं जानना चाहती हूँ कि मैंने ऐसा क्या किया है या मुझे इतनी बड़ी-बड़ी बीमारियां क्यों हुई हैं। इनके ऊपर तंत्र मंत्र प्रयोग भी काफ़ी हुए, ऐसे हुए कि इनकी हालत बहुत ख़राब हो गई, लेकिन उसमें भी इनको मदद मिल गई। कई सारे इनके इश्यूज रहे जिसकी वजह से ये plr लेना चाहती थी।
तो हमने इनके तीन सेशन किए, क्योंकि इतने ज़्यादा दुख में थी, इतनी तकलीफ़ में थी, तो इतने दर्द के साथ कोई पास्ट लाइफ को एक्सप्लोर कर नहीं पाता है, देख नहीं पाता है। तो हमारे लिए ये ज़रूरी था कि इनका जो इतनी तकलीफ़ है वो तकलीफ़ को इनकी हम रिलीज़ करवाएं और थोड़ा सा इनको ठीक कर दें, इनकी एनर्जी थोड़ा सा ठीक कर दें। तो पहले के हमने जो दो सेशन किए वो इनकी एनर्जी को ही हील करने के किए और उससे इनके अंदर बड़ा ही मिरेकुलस चेंज भी आया। ये बहुत अच्छा फील करने लग गई, हंसने लग गई। ये कितना एक इम्पोर्टेंट बात है कि जो पहले इतना ज़्यादा रो रो कर बात कर रही थी और वो हंसने लग गई, अच्छे से बात करने लग गई और बहुत ही बैलेंस्ड उनकी एनर्जी हो गई। तो जब हमने इनका plr किया तो जैसे जैसे हम इनको पास्ट लाइफ में पहुंचाते जा रहे थे, ये थोड़ा सा पहले से ही पास्ट लाइफ को देखने लग गईं और इन्होंने ऐसा देखा कि इन्होंने क्राउन पहन रखा है, बहुत ही मिल्की फेयर इनका कलर है, बहुत ज़्यादा गोरी हैं। जैसे ही हमने इनको पास्ट लाइफ में एंटर कराया, इन्होंने अपने आप को एक महल के सामने खड़ा हुआ देखा और इन्होंने कहा ये महल तो मेरा है और मैं एक प्रिंसेस हूँ। ये अभी यंग एज में ही थी और इन्होंने अपना नाम भी बताया। इनको वाइट कलर बहुत पसंद था तो ज़्यादातर ये वाइट गाउन पहनती थी और अपने आप को इन्होंने 1859 में देखा। लंदन की वो जगह थी। उन्होंने देखा कि वो अपने पेरेंट्स की ओनली चाइल्ड हैं, उनके एक कज़िन ब्रदर हैं जो कि उनसे बड़े हैं और उन्हें थोड़ा सा चिढ़ होती है कि ये सिंगल चाइल्ड है तो सभी कुछ इसको मिल जाएगा। अगले ही सीन में इन्होंने देखा कि ये किसी बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रही हैं और जो वो कज़िन ब्रदर है उसको बहुत ज़्यादा कोड़े से मार रही हैं। उनकी वाइफ भी उनके साथ है और एक कमरे में वो उन दोनों को बहुत बेरहमी से पीट रही हैं और उन्होंने कहा कि मैं बहुत ही ज़्यादा इनको मार रही हूँ। तो जब हमने उन्हें दिखाया कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्या अपराध किया है कि आप उनको ये सज़ा दे रही हैं, तो उन्होंने बताया कि इन्होंने किसी तरह से फ्रॉड किया है और ये जो महल है ये अपने नाम ये करवाना चाहते थे और इस बात का पता इन्हें लग गया है और ये इस बात से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हुई हैं और इन्हें इतना ज़्यादा गुस्सा आया है कि इन्होंने बहुत बेरहमी से इन दोनों को कोड़ों से पीटा है, हंटर से पीटा है और शरीर सारा ख़राब हो गया है उनका, इतना मारा है, इतना मारा है कि वो जो ब्रदर, कज़न ब्रदर हैं वो तो डिसेबल हो गए हैं और जो उनकी वाइफ हैं उनको पेट में बहुत ज़्यादा मारा है, तो उनको भी परेशानी बहुत हो गई है। जो वाइफ थी जिनको ये लेडी जो थी जिनको ये मार रही थी, उन्होंने इतनी तकलीफ़ में उन्हें बहुत तकलीफ़ के साथ बोला कि जितने कोड़े तुमने हमें लगाए हैं, हर कोड़े का हिसाब होगा, ऐसा श्राप दिया। फिर इन्होंने हमें ये भी बताया कि ऐसा करने के बाद जब इनका गुस्सा शांत हुआ तो इन्हें अपने ऊपर बड़ा पश्चाताप हुआ कि इन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगर उन्होंने कोई गलती की भी थी तो अपने पेरेंट्स को बता सकती थी या कुछ और भी एक्शन लिया जाना चाहिए था, लेकिन ये जो इन्होंने किया ये बिल्कुल भी सही नहीं था। लेकिन अब ये कर भी क्या सकती थी जब इन्होंने वो कर्म तो कर ही दिया। फिर इन्होंने ये भी बताया कि इनके पिताजी ने इनको कहीं मॉन्क वाली जो मोनेस्ट्री होती है वहाँ पर भेज दिया कि जिससे ये अपने गुस्से पर काबू पा पाएँ और थोड़ा बेटर पर्सन बन जाएं। तो ये वहाँ पर पाँच छः साल, छः सात साल वहाँ पर रहीं। जब इनसे ये पैटर्न देखने को कहा कि आपकी लाइफ में सब लोगों से आपको धोखा क्यों मिलता है, तो इन्होंने ऐसा बताया कि मैं बहुत ब्यूटीफुल हूँ और कई सारे लड़कों से मैं मिली हूँ, लेकिन कुछ समय के बाद मेरा मन इनसे हटने लग जाता है। कई लोगों से इन्होंने शादी के वादे भी किए हैं, लेकिन फिर सबको छोड़ती चली गई। और एक लड़के को इन्होंने देखा तो उस लड़के से इन्होंने झूठ बोलकर किसी तरह से पैसे मांग लिए थे। उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, उसने किसी तरह से अरेंज करके इनको पैसे दिए। हालांकि ये तो बहुत ही ज़्यादा अमीर थी, इन्हें ज़रूरत नहीं थी, लेकिन क्योंकि इनके पिताजी जो थे इस तरह से इनको पैसे इस तरह से उड़ाने के लिए नहीं देते थे, तो इन्होंने उससे मांग लिए और फिर इन्होंने उसे पैसे कभी वापस नहीं किए। तो इस जन्म में ये जो लड़का था, इस लड़के ने भी इनसे पैसे मांगे और फिर उसके बाद वापस नहीं किए। तो ये जो जानना चाहती थी कि वो मेरे पैसे क्यों मार के ले गया, इसका उन्हें आंसर मिला। और क्यों इनके साथ धोखे होते थे, इसका भी उन्हें आंसर मिला, क्योंकि इन्होंने ऐसा ही किया था, इसीलिए इस जन्म में भी उनके साथ वैसा ही हो रहा था। एक व्यक्ति को इन्होंने बहुत ही ज़्यादा प्यार के वादे कर दिए थे, शादी के वादे कर दिए थे, और इन्होंने फिर क्या किया कि कहीं और शादी कर ली। तो उसे इतना शौक लगा, उसे इतना सदमा लगा कि वो तो अपनी जान देने पर आ गया था, किसी तरह से वो बच गया, है ना। तो इस जन्म में भी इनके साथ ऐसा हुआ कि ये भी कुछ इंसिडेंट ऐसे हुए जिसकी वजह से इनको भी ऐसा लगा कि मुझे अपनी जान ही दे देनी चाहिए। तो एक एक करके जैसे जैसे परतें खुल रही थीं, इन्हें इनके सवालों के जवाब मिलते जा रहे थे। फिर जब हमने दिखाया कि इतनी बड़ी बड़ी बीमारियों की वजह क्या थी, इसका रूट कॉज क्या है, तो ये तुरंत एक और पहले की लाइफ में चली गई। इन्होंने देखा ये सेवनटीन सेंचुरी में है, ये वैसे भी ना मैम, ये वाली मैम जो हैं, ये काफ़ी इवोल्यूट सोल हैं। ये इतनी अच्छी तरीके से सब कुछ देखती जा रही थी, खुद ही काफ़ी कुछ बताती जा रही थी, तो इन्हें बड़ा अच्छा दिखाई दे रहा था। और इन्होंने जब देखा कि ये सेवनटीन सेंचुरी में है और इसमें ये फीमेल ही हैं, मिडिल एज है इनकी, और ये किसी तरह के ना साधना, तंत्र साधना वगैरह करती हैं, मंत्र साधना वगैरह जानती हैं। इनके पेरेंट्स की डेथ हो चुकी है और ये इनको ब्लड में ही मिला है कि ये चीज़ें ये जानती हैं। तो इनके पास कुछ-कुछ लोग आते हैं, अपने दुख दर्द लेकर आते हैं और ये बिना ये जाने कि ये सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं, ये उनकी मदद कर देती हैं। तो इन्होंने देखा कि एक दंपत्ति आए हैं इनके पास और वो बहुत रो रो कर अपनी दुख भरी कहानी सुना रहे हैं कि उनके रिश्तेदार ने उन्हें परेशान कर रखा है। तो इन्होंने एक पुड़िया में कुछ बांध कर दिया और इनसे कहा कि तुम उसे खिला देना, तुम्हें परेशान करना बंद कर देगा। तो इनकी जो पुड़िया थी उसे खाने के बाद जो रिश्तेदार था उसकी सारी आंतें खराब हो गईं, आंतों ने काम करना बंद कर दिया। तो इससे इन्हें ये पता लगा जो इनकी आंतें खराब हुई हैं वो क्यों हुई हैं। इनका बस ये था कि जो मेरे पास आया है मुझे उसकी मदद करनी है, चाहे वो सही हो या नहीं हो, ये नहीं देखती थी वो। तो ऐसे ही इन्होंने और लोगों की भी मदद की जो कि शायद वो सही नहीं थे, और हर कोई अपनी अपनी कहानी जो है अपने हिसाब से बताता ही है। तो ऐसे में जो इन्होंने किया उसका बहुत बड़ा कर्म बन गया और जो इनके साथ इस जीवन में इस तरह से सामने आया। लाइट तो चली गई है लेकिन मैं इस वीडियो को पूरा कर देती हूँ। तो इन्होंने इस जीवन में ये भी देखा कि इन्होंने ये फिर ये काम छोड़ दिया था और तपस्या करने में लग गई थी, जंगल में ही चली गई थी और तपस्या करने लग गई थी। तो उनको अपने सारे ही क्वेश्चन के आंसर इस लाइफ में मिले, इस पास्ट लाइफ में जो इन्होंने दो पास्ट लाइफ देखी थी। फिर जैसा प्रोसेस होता है, हमने सभी के साथ सारी एनर्जीज़ को सेटल कराया और इनके जो स्पिरिट गाइड थे, इनको ये लगता था कि ये जो स्पिरिट गाइड हैं ये हमेशा से इनके साथ रहते हैं और उन्होंने ही इनकी बहुत बहुत ज़्यादा मदद की है। जब जब इनकी, अ, इन पर, इनकी ज़िंदगी पर संकट आया है तो उन्होंने ही इनकी मदद की है। ये उन्हें महसूस कर पाती हैं और देख पाती हैं। तो वही स्पिरिट गाइड को इन्होंने ट्रांस में भी देखा और, अ, वहाँ पर हमने उनसे गाइडेंस दिलवाया। तो इन्हें अपने आगे के जीवन के लिए भी बहुत ही अच्छा गाइडेंस मिला। जो इन्हें करना है, इनके लाइफ में जो पर्पस लेकर आई हैं वो भी इनके स्पिरिट गाइड ने इनको बताया।
और अब आगे का जीवन इनका सुखी होगा क्योंकि इनके जो बहुत बड़े-बड़े कर्म थे वो कर्म अब ख़त्म हो चुके हैं। तो उसके बाद जब ये हम इन्हें प्रेजेंट लाइफ में वापस ले आए तो इन्होंने ये बताया, मुझे ऐसा लग रहा था जब ये सेशन हो रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं ये सब पहले से जानती हूँ, मुझे पता है कि मुझे कर्म भोग भोगने के लिए ये जीवन लेना ज़रूरी था और मुझे ये कर्म निपटाने ज़रूरी थे। अब मुझे जो लाइफ पर्पस है वो ही मुझे लाइफ पर्पस अपना पहले से लगता था। मैं उनके जो मेरा लाइफ पर्पस है, जिन लोगों की मुझे मदद करनी है, मुझे अपने आप ही पहले से फील होता था कि मैं इनके लिए कुछ करूं। इस तरह से उन्होंने ये भी चीज़ें शेयर की हमसे, जो कि ये बताती हैं कि कितना रेजोनेंस है उन चीज़ों में, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें तो हम ऐसे डिस्क्लोज़ नहीं कर सकते हैं कि एग्जैक्टली आपको वैसा वैसा बता दें, तो जो चीज़ नहीं बताने की है उसको मैं नहीं बताती हूँ, जिससे कि किसी की आइडेंटिटी डिस्क्लोज़ ना हो, है ना। ये सेशंस मैंने ऑनलाइन ही किए थे और जितने भी सेशन कर रही हूँ ऑनलाइन कर रही हूँ और सक्सेसफुली कर रही हूँ। तो अब उनके बेहतर जीवन के लिए हमने शुभकामनाएं दी अपनी तरफ से भी, और उनका जीवन आगे बहुत बेहतर हो, क्योंकि बहुत समय से उन्होंने एक बहुत ही ख़राब कर्मा को बैलेंस किया है, उनका जीवन सारा इसी में ही निकल गया है ना। तो अब उनको बहुत अच्छा जीवन मिलना चाहिए और ज़रूर होगा भी। तो देखिए, इस केस में से हम क्या-क्या सीख सकते हैं। एक तो ये कि जो इस तरह के मंत्र प्रयोग करते हैं, जो करने वाले होते हैं, उनका भी देखो किस तरह से कर्मा बन जाता है। अगर आप खुद भी उनको curse कर रहे हैं कि जिसने ये किया है उसका ये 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 ऐसा ऐसा हो जाए, तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनको अपना कर्मा खुद मिलता है। अगर आप curse करेंगे तो वो curse की एनर्जी आप तक भी तो वापस आएगी। और इस केस से ये बात भी पता लगती है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसा जैसा उन्होंने किया वैसा वैसा इनको सफ़र करना पड़ गया। तो जीवन में हमेशा गुस्से पर काबू रखना ज़रूरी है। जब भी गुस्सा आए उस समय कर्म ना किया जाए वो ही बेहतर होता है। ऐसे में कितने विकर्म हम बना लेंगे हम ये नहीं जानते हैं, और जितने कर्म बनाते जाते हैं उनको बैलेंस भी हमें ही करना पड़ेगा। मुझसे अगर कनेक्ट होना चाहते हैं तो मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर WhatsApp message करके कनेक्ट हो सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, उस पर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन, जो भी इवेंट्स आने वाले होते हैं उनके बारे में इन्फॉर्मेशन व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाती है, तो आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, उस पर क्लिक कीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.